भानुप्रतापपुर विधानसभा उपचुनाव में आरक्षण में कटौती को लेकर सर्व आदिवासी समाज की नाराजगी एक बार फिर सामने आ गई। दरअसल भानुप्रतापपुर के ग्राम पंचायत बोगर में चुनाव प्रचार में गए छत्तीसगढ़ सरकार में मंत्री कवासी लखमा को आदिवासी समाज के विरोध का सामना करना पड़ा। कांग्रेस प्रत्याशी सावित्री मांडवी के समर्थन में प्रचार करने गए मंत्री को आदिवासियों ने प्रचार करने से रोक दिया। आदिवासी समाज ने कहा, आदिवासियों के अधिकार का विरोध करने वाला हमारा नेता हो ही नहीं सकता है। इसी बीच आदिवासियों ने मंत्री लखमा के सामने ही सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी की। इस दौरान समाज के लोगों की मंत्री लखमा के बीच बहस भी हुई। मालूम हो कि छत्तीसगढ़ में आदिवासियों का आरक्षण बारह प्रतिशत कम होने से आदिवासी संगठन नाराज है। आदिवासियों के आरक्षण में कटौती का विरोध करने के लिए आदिवासी समाज के ने विधानसभा क्षेत्र की सभी पचासी पंचायतों से एक एक प्रत्याशी को मैदान में उतारने की योजना बनाई थी। बयालीस पंचायतों से एक एक अभ्यर्थी ने नामांकन पत्र भी खरीदा था। हालांकि सभी ने नामांकन दाखिल नहीं किया। छत्तीसगढ़ में आदिवासी समाज के आरक्षण में कटौती के विरोध में भाजपा नेता नंद कुमार साय धरने पर बैठ गए हैं। देवेंद्र नगर के नमस्ते चौक के सामने साय ने एक पंडाल लगाया और धरना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार की नाकामी की वजह से समूचे प्रदेश के आदिवासियों को नुकसान उठाना पड़ रहा है। सरकार भाजपा पर आरोप लगा रही है, लेकिन सच यही है कि सरकार ने ठीक ढंग से कोर्ट में आदिवासियों का पक्ष नहीं रखा। सरकार विशेष सत्र की बात करती है, लेकिन हमें यकीन है कि विशेष सत्र में भी आदिवासियों के हक की बात नहीं की जाएगी। हम सरकार को चेतावनी देते हैं कि जल्द ही आदिवासियों के आरक्षण पर कोई ठोस कदम उठाया जाए, नहीं तो आने वाले दिनों में सड़क पर उतरकर और उग्र आंदोलन किया जाएगा।
हमारा हक अधिकार का विरोध करने वाला हमारा नेता हो ही नहीं सकता। भूपेश सरकार मुर्दाबाद, भूपेश सरकार मुर्दाबाद।
इधर सुन तो हमारा भी सुनोगे कि नहीं सुनोगे? क्या क्या नाम है?
ज्ञान सिंह और ज्ञान सिंह और मेरा नाम है।
राम राम।
मैं आपके घर नागाराज भी गया था दादा, नागाराज हिड़मा सोड़ी, हिड़मा सोड़ी के साथ भी सुकमा गादीराज उनके साथ भी गया हूँ।
हेलो यार, मैं भी गरीब आदमी हूँ। या ठीक है, इधर सुनो, हम लोग, मैं थोड़ा भाषण दूंगा, उसके बाद हम बैठ के बात करेंगे।
मैं बैठ के नहीं, सबके सामने होना चाहिए बात।
इधर सुनना, बता फिर फिर इधर सुनो,
ओबीसी समाज की अपेक्षा मांग रहा है। आज
इधर बैठो, फिर थोड़ा बात करेंगे। बैठो थोड़ा।
एक ही हमारा बात।
लोग है यार, मेरा सुनोगे क्या? सुनो, बैठो ना।